गलत न समझियो।
जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं Raghvendra namdev स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel ITI mechanical guru में। तो दोस्तों, आज मैं आपको पढ़ाने वाला हूं scriber के बारे में। तो scriber, आज हम जानेंगे कि scriber क्या होता है, इसमें किस मटेरियल का यूज किया जाता है, इसकी साइज क्या होती है एवं इसके प्रकार के बारे में जानेंगे। प्रकार जानने के बाद हम जानेंगे कि scriber की सावधानियां क्या होती हैं, scriber को यूज करते समय किन सावधानियों का उपयोग करना चाहिए। तो सबसे पहले हम जानते हैं scriber के बारे में कि scriber क्या है, इसके परिचय, इसकी डेफिनेशन। तो दोस्तों, जिस प्रकार कागज पर पेंसिल द्वारा आप लाइन खींचते हैं, ठीक उसी प्रकार धातु पर भी लाइन खींचने के लिए जिस उपकरण का उपयोग होता है उसे scriber कहते हैं। इसको बनाने के बाद इसका <clears throat> हीट ट्रीटमेंट किया जाता है, जिससे इसके दोनों नुकीले सिरे कठोर हो जाते हैं और धातु पर लाइन खींचते समय खराब नहीं होते हैं। तो दोस्तों, जानते हैं कि इसमें किस मटेरियल का यूज होता है, किस धातु का बना होता है ये। तो, तो जानेंगे इसके मटेरियल के बारे में। इसका जो मटेरियल होता है वो हाई कार्बन स्टील का या टूल स्टील के बनाए जाते हैं और जो इसके सिरे रहते हैं उनको पत्थर पर घिसा जाता है, जिससे उसका जो पॉइंट रहता है वो 12 से 15 डिग्री के कोण पर हो जाता है। अब देखते हैं कि इसकी साइज क्या होती है। तो दोस्तों, मार्केट में 125 से 200 मिलीमीटर तक लंबाई में तथा 3 से 5 मिलीमीटर तक मोटाई में इसकी जो साइज होती है उस साइज के scriber बाजार में उपलब्ध होते हैं। अब जो हमारा नेक्स्ट स्टेप आता है तो वो है हमारा कि इसका प्रकार कितने होते हैं, scriber के प्रकार कितने होते हैं। तो यह scriber जो होते हैं चार प्रकार के होते हैं, आप देख रहे होंगे आपके सामने। जो हमारा फर्स्ट scriber आता है वो हमारा है सीधा scriber, जो सेकंड नंबर पे आता है वो हमारा है मुड़ा scriber, जो थर्ड रहता है वो है समायोजित scriber और जो फोर्थ नंबर पे आता है वो हमारा है ऑफसेट scriber. तो दोस्तों, जो हमारा फर्स्ट scriber होता है वो हमारा सीधा scriber, जैसा कि आप चित्र में देख सकते हैं, ये सीधा scriber है जिसे स्ट्रेट scriber भी कहते हैं। इसे पॉकेट scriber के नाम से भी जाना जाता है। इसका एक सिरा नुकीला होता है, जैसा कि आप इस यहाँ पे एक देख रहे होंगे कि इसका एक सिरा नुकीला है। ठीक है दोस्तों, तो ये हमारा हो गया सीधा scriber. अब बात करते हैं जो दूसरा scriber आता है वो हमारा है मुड़ा हुआ scriber या बेंट scriber. तो इसके बारे में जानकारी लेते हैं, ये इसकी बनावट कैसी होती है।
तो आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि इसका एक सिरा तो नुकीला होता है, लेकिन जो जो दूसरा सिरा होता है वो 90 डिग्री पर बेंड किया होता है, बेंड किया या मुड़ा हुआ होता है, जिससे कि निम्न कार्य किए जा सकते हैं। जो मुड़ा हुआ सिरा रहता है उससे निम्न कार्य कर सकते हैं। फर्स्ट आता है हमारा सरफेस गेज की सहायता से लेथ मशीन पर चार जबड़ जबड़ा में जॉब को बांधते समय उसके ठीक सेंटर में होने की जांच करने के लिए। जैसा कि मैंने आपको बताया कि लेथ मशीन पर इसका यूज होता है। जो सेकंड यूज आता है मुड़े हुए स्क्राइबर का, वो इस प्रकार से है कि सरफेस गेज की सहायता से बेलनाकार खोखले जॉब की भीतरी सतह पर रेखाएं खींचने के लिए, यानी कि जो अंदर की सतह है उस पर रेखाएं खींचने का भी काम करता है इसका मुड़ा हुआ हिस्सा, जो कि 90 डिग्री पर बेंड हुआ होता है। इसका मुख्य कार्य यही होता है। तो दोस्तों जो हमारा थर्ड स्क्राइबर आता है वो हमारा है समायोजित स्क्राइबर। समायोजित स्क्राइबर को हम एडजस्टेबल स्क्राइबर भी कहते हैं। जैसे कि इसके नाम से ही स्पष्ट हो रहा है कि समायोजित या एडजस्टेबल अर्थात एडजस्ट हो सकता हो, ठीक है। तो इसके नाम से ही विदित हो रहा है कि यह एडजस्ट हो सकता है। इस इस स्क्राइबर की लंबाई को एडजस्ट किया जा सकता है। इसमें एक खोखली स्लीव होती है जिसके बाहर के भाग में नर्लिंग की हुई होती है। यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि नर्लिंग की हुई है और जो स्क्राइबर का तार रहता है स्लीव के अंदर तक कितना भी जा सकता है, ठीक है, इसके अंदर कितना भी एडजस्ट हो जाता है। और एक नट होता है, यहाँ एक नट होता है जिसकी सहायता से इसे टाइट भी किया जा सकता है। तो दोस्तों ये हमारा हो गया समायोजित स्क्राइबर, ठीक है। और जो हमारा नेक्स्ट और लास्ट आता है स्क्राइबर वो हमारा है ऑफसेट स्क्राइबर। ऑफसेट स्क्राइबर जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं, ये हमारा है ऑफसेट स्क्राइबर, ठीक है। तो इसके बारे में जान लेते हैं यह कैसा होता है। इसका उपयोग बहुत से मापक यंत्रों के साथ करते हैं हम। उदाहरण के लिए जैसे देख सकते हैं हम कि vernier height gauge, square head आदि में किया जाता है। इससे मापने व चिन्हन करने का काम एक साथ हो जाता है। जैसा कि आपने देखा होगा फिटर ट्रेड में जो यूज करते हैं, सबसे ज़्यादा यूज होता है फिटर ट्रेड में। बाकी जितनी मैकेनिकल ट्रेड है उनमें भी इसका यूज किया जाता है ऑफसेट स्क्राइबर का, फिर भी ज़्यादातर यूज इसका फिटर में होता है। तो जो मार्किंग करने के लिए यूज होते हैं तो ये साथ साथ चिन्हन भी करता है और मापता भी है। तो इसके दो कार्य हो जाते हैं, दोनों यह कार्य करता है ऑफसेट स्क्राइबर। तो आपसे कहीं भी किसी एग्जाम में पूछ लिया जा सकता है कि मापन एवं चिन्हन करने के लिए कौन से स्क्राइबर का यूज किया जाता है। तो दोस्तों आप बेहिचक ऑफसेट स्क्राइबर पर टिक लगा सकते हैं। और बहुत सारे एग्जामों में ऐसा देखा गया है कि ये क्वेश्चन बनता ही बनता है स्क्राइबर से। स्क्राइबर से एक क्वेश्चन आपको जरूर आएगा और इसमें इतना कठिन भी नहीं है वैसे ये चैप्टर, केवल चार प्रकार के मैंने जो आपको बताए हैं इन्हीं में से क्वेश्चन आएगा। तो एक बार फिर से ना हो तो फिर से देख लें कि कितने प्रकार के स्क्राइबर होते हैं। तो फर्स्ट मैंने आपको बताया था सीधा स्क्राइबर, ठीक है, जिसे स्ट्रेट स्क्राइबर भी कहते हैं। और जो हमारा सेकंड स्क्राइबर आता है वो हमारा है मुड़ा स्क्राइबर या बेंट स्क्राइबर, ठीक है दोस्तों। और जो हमारा नेक्स्ट आता है वो हमारा है समायोज्य स्क्राइबर, जिसे एडजस्टेबल स्क्राइबर कहते हैं। और हमारा जो अंतिम और चौथा जो स्क्राइबर आता है वो हमारा है ऑफसेट स्क्राइबर, ठीक है। अब जान लेते हैं कि इसमें स्क्राइबर की सावधानियां कौन-कौन सी रखनी चाहिए, ठीक है। तो सही मार्किंग करने के लिए स्क्राइबर की नोक नुकीली रखनी चाहिए, ठीक है, क्योंकि इससे हम लाइन खींचने का काम करते हैं तो बर हमेशा ये देख के चलना चाहिए कि इसकी नोक जो है नुकीली है कि नहीं है, ठीक है। और जो हमारा सेकंड सावधानी आती है हमारी वो है इसके नोक को कठोर सतह पर ठोकना नहीं चाहिए। जाहिर सी बात है अगर हम ठोक देंगे तो वो उसकी धार चली जाएगी, नुकीला नहीं रहेगा, ठीक है। और जो हमारा थर्ड आता है इसका प्रयोग ना करते समय इसके नोक पर कॉर्क लगा देते हैं, ठीक है। कॉर्क लगाने से क्या उद्देश्य है, माना कि आपने दूसरे औजारों के साथ इसको रख दिया, ठीक है, तो इसकी नोक डिस्टर्ब हो सकती है, इसलिए जब इसका यूज ना कर रहे हो हम तो इसके नोक पर कॉर्क लगा देनी चाहिए, ठीक है। जो अंतिम हमारी सावधानी आती है वो इस प्रकार से है कि इसका प्रयोग कठोर सतह पर नहीं करना चाहिए, ठीक है। इतनी मजबूत भी नहीं रहती है ये कि हम किसी भी कठोर सतह पर इसका यूज कर सकें, तो सावधानी से ही धातु की सतह को देखकर ही इसका उपयोग करना चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, और इसी प्रकार की अगली वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आपको हमारे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। थैंक यू दोस्तों, धन्यवाद, जय हिंद।